नमस्कार दोस्तों, मैं कुणाल कालरा आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दो हज़ार बाईस जनवरी के बेस्ट विवाह मुहूर्त के बारे में कि कौन सी डेट्स ऐसी हैं कि जिसके अंदर आप आ, शादी कर सकते हैं या बेस्ट विवाह मुहूर्त है, कौन सी डेट्स हैं ऐसी। साथ में इसमें एक चीज और ऐड करना चाहूंगा, मैं दो टाइमिंग्स ऐसे निकाल के दूंगा इस वीडियो के अंदर, उन डेट्स के अंदर कि जिनके अंदर अगर आप शादी करते हैं तो डाइवोर्स के, लीगल सेपरेशंस के और अच्छी मैरिड लाइफ के चांसेस बढ़ जाएंगे, कि डाइवोर्स के कम हो जाएंगे, लीगल सेपरेशंस के कम हो जाएंगे और जो अच्छी मैरिड लाइफ के बढ़ जाएंगे। होता क्या है कि हमें हम शादी करते हैं, हम कुंडली मिलान करते हैं, हम हर चीज करते हैं, मगर एक जरूरी पार्ट होता है मैच मेकिंग का, वो होता है मुहूर्त। कि शादी की डेट्स तो हमने निकाली, मगर किस टाइम पे हम शादी की जो रिचुअल्स हैं वो स्टार्ट कर रहे हैं। आपने साउथ इंडिया में देखा होगा, हमेशा साउथ इंडिया के अंदर जब भी शादी की डेट होती है, शादी के टाइमिंग्स निकाले जाते हैं कि इस टाइम पे वरमाला होनी है या इस टाइम पे रिंग सेरेमनी होनी है। हर चीज का एक प्रॉपर टाइमिंग्स होता है। हम शादी की डेट, कुंडली मिलान सब कुछ करते हैं, मगर हम टाइम पे अगर जब फेरे नहीं करते हैं या टाइम पे हम शादी की जो सेरेमनीज होती हैं, जो रिचुअल्स होते हैं वो स्टार्ट नहीं करते हैं और कभी लेट हो जाते हैं, कभी बारात लेट हो जाती है, कभी सौ प्रॉब्लम्स आती हैं। मगर अगर हमें पता होगा कि इस टाइमिंग्स के बीच में हमने करनी है ये चीजें, ये फॉर्म, ये रिचुअल स्टार्ट करने हैं, तो हमारे लिए वही बेस्ट होता है। खत्म कब होगा उस पर डिपेंड नहीं, हमने स्टार्ट कब किया, हम बैठे कब, उस पर डिपेंड करता है। तो दो मुहूर्त इसके अंदर मैं निकाल के दूंगा जिससे आपको बेनिफिट होगा और आप उसके अंदर शादी करेंगे तो मैरिड लाइफ अच्छी होगी और डाइवोर्स और सेपरेशन के चांसेस कम होंगे। वैसे अगर आप पर्सनल भी मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं कि पर्सनल मुहूर्त के अंदर क्या होता है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी आपके और आपके पार्टनर की डेट ऑफ बर्थ से कंपैटिबिलिटी डेट्स भी निकाली जाती हैं। ये जनरल डेट्स हैं जो कुछ डेट्स हर महीने की होती हैं, उसके अंदर मैं बेस्ट टाइमिंग्स निकाल के दूंगा कि अगर आपको कोई डेट्स बताई जाती है कि इन डेट्स के हिसाब से करो, जो टाइमिंग्स है आप ये दो मुहूर्त में करेंगे तो आपको बेनिफिट होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का मुहूर्त कौन सा है। सबसे पहली जो तारीख रहेगी वो रहेगी बाईस जनवरी और इसमें जो मुहूर्त मैंने निकाले हैं, सबसे पहला मुहूर्त दोपहर का है, वो तीन बज के अड़तीस मिनट से चार बज के बारह मिनट में आप कभी भी स्टार्ट कर सकते हैं विवाह के रिचुअल्स, और रात का ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट से एक बज के पचास मिनट तक। तेईस जनवरी की बात करें तो तेईस जनवरी का मुहूर्त रहेगा दोपहर को तीन बज के पंद्रह मिनट से लेके शाम के पांच बज के पैंतीस मिनट तक के इसके बीच में आप विवाह कर सकते हैं, और रात को एक बज के पांच मिनट से सुबह तीन बज के पचास मिनट पे, ये रहेगा बाईस रात। अब बात करते हैं चौबीस जनवरी की। इसमें जो टाइमिंग्स रहेंगे वो रहेंगे सुबह ग्यारह बज के पैंतीस मिनट से एक बज के पंद्रह मिनट दोपहर के, और रात के ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट से रात के एक बज के अड़तीस मिनट तक कि इसके बीच में आप विवाह के रिचुअल शुरू कर सकते हैं। अब पच्चीस तारीख की बात करते हैं, पच्चीस जनवरी की, इसमें रहेगा दोपहर के तीन बज के पांच मिनट से शाम के पांच बज के तीस मिनट तक और रात को बारह बज के पैंतीस मिनट से रात के दो बज के आठ मिनट तक। तो ये रहेगा पच्चीस जनवरी का मुहूर्त। तो ये थे जनवरी के मुहूर्त कि जनवरी के महीने में चार डेट्स ऐसी निकली हैं जिसके अंदर आप विवाह कर सकते हैं, विवाह के लिए अच्छी है। टाइमिंग्स मैंने आपको बता दी है, मैं दोबारा कहना चाहूंगा इन टाइमिंग्स में आप मुहूर्त, आप विवाह की जो सेरेमनीज है वो स्टार्ट कर सकते हैं। खत्म कब हो इससे मैटर नहीं करता, मगर जो स्टार्ट होने का जो बेस्ट पीरियड है वो यही पीरियड्स रहेंगे जो मैंने इन डेट्स पे बताया। तो दोस्तों आपसे अलविदा लेता हूँ, जल्दी आपसे फिर मिलता हूँ अगले महीनों की डेट्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, आपका समय शुभ।